ये हैं पूरे 70,000 डॉलर्स और आप मेंसे जो भी सबसे आखिर में मेरे हाथ आएगा वो इने जीट जाएगा ये एक बंद पड़ा हुआ अम्यूजमेंट पार्क है जहां पर बहुत सारी इमारते हैं और छुपने के लिए अंगिनत प्लेसिज भी हैं और छुपने के लिए आपके पास 20 मिनिट्स हैं गुड़ लक याद रखना पूरे 70,000 डॉलर्स चुप जाओ चलो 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 मैं तयार हूँ ये मेरा मिस्टर बिस्ट का सबसे पहला चालेंज है मैं पहले हाथ नहीं आऊँगा बस यही मेरा गोल है मैं बहुत नर्वस हूँ ये सब चल क्यों रहे है क्या आपको स्पीड लिमिट है अब साड़े 19 मिनिट के बाद हम उन्हें ढूणने जाएंगे और जो भी सबसे आखिर में मेरे हाथ में आएगा उसे मिलेंगे 70,000 डॉलर्स चैनला, बातरूमें मत चुप जाना नए मैं बातरूमें नहीं चुप रहा हूँ मैं पहले ही दो बार हलका हो चुका शायद अभी के लिए यही चुपना चाहिए पंदर मिनट बचे हैं, मैं दोडूंगा नहीं हम इसे ठीक कर सकते हैं? हाँ, हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं मुझे इस गेम की नीचे चुपना चाहिए ओ माइ गाड, यह जगा बहुत कोजी है यह थोड़ा खतरनाक है, पर रिस्क लेना ही होगा मैं इसके अंदर चुपने वाला हूँ क्या पता मैं यहां कितनी दिर टीक पाऊंगा मैं पैर गवाना पसंद करूँगा पर यह चालेंज बिल्कुल नहीं इस काउच के बीच है, मेरे पास और रास्ता नहीं है लेकिन यह बुरा आइडिया है जीतने के लिए तुम्हारी क्या थियरी है फिलाल तो कोई ठियोरी नहीं है मैं अभी भी सोची रहा हूँ मुझे डर लग रहा है एक बार फिर से याद दिला दूँ कि इनाम की रकम पूरे सतर हजार डॉलर्स है बहुत कुछ हो सकता है इतने पैसों में हम बहुत से केले खरीच सकते हैं हाँ, बहुत से केले खरीच सकते हैं इनाम की रकम है पूरे सतर हजार डॉलर्स काल हम तुम्हारे पास आ रहे हैं लेकिन मैं ही क्यूँ मैं भी काल के साथ हूँ ये चैलेंज अब शुरू हो क्या है शुरू करते हैं और अब शुरू होता है शिकार मैं उन्हें सूंग लूँगा यहां बहुत सारे ठिकाने हैं वो कहीं भी हो सकते हैं तो शयाद इस बिल्डिंग से ही शुरू करना समझदारी होगी क्या कोई इसके नीची है क्रिस तुम चीर्स की ओर डूंडो मैं यहां पीछे देखता हूँ शयाद अंदर कोई है नहीं यह सबी कैबिनेट्स देखने होंगे नई ठीक है तुम्हें कोई मिला गया यहां एक ट्रैश कैन है अच्छा बॉक्स है उठाव इस यह चुपने के लिए अच्छी जगह होती ठीक है यह बिल्डिंग क्लियर है अगली वाली में चलते है डर लग रहा है पहले तुम जाओ क्या यह कोई थीटर है यहां तो कोई पक्का छुपने के लिए आएगा क्रिस समलकर यहां एक आइस मेकर है और नहीं ओके यहां पर तो कोई भी नहीं है यह बहुत ही डरावना है यह तूटावा क्यों है यह जगे बहुत बड़ी है और यह पचासों बिल्डिंग्स में से सिर्फ एक है नसीब ने कुछ साथ दिया नहीं लगबग दो बिल्डिंग्स चेक कर ली है पर अब तक कोई भी नहीं मिला है हम तुमारे पास आ रहे हैं फिक्र मत करो वो यहाँ पर होंगे क्या यहाँ पर रडार में देख रहा है नीचे गिरे पत्ते भी थोड़े अजीब से लग रहे है क्रिस उस काउंटर के पीछे देखोगे यहाँ कोई नहीं है लेकिन छुपने के लिए अच्छी जगा है यह तुमने इस कूलर के अंदर देखा क्या मुझे पता है कहां देखना है इसके पीछे टूण लिया नई यहाँ मुझे अकेला छोड़ सकते हूं मैंने किसी को टूण लिया है तुम तो यहाँ हलके होने लग गए तॉयलेट में क्या कर रहे हो यहाँ टॉयलेट पेपर ही नहीं है मैं यहाँ थीस मिनिट से बैठा हूँ कोड़ी तुम आउट होने माले सबसे पहले खिलाड़ी हो पर मैं यही तो नहीं चाहता था कि पहले पकड़ा जाओ मैं पहले हाथ नहीं आउँगा बस यही मेरा गोल है अब तुम्हें पूरा दिन जेल में बिताना होगा जेल में स्वागत है और हाँ दर्वाजे ठीक वहाँ पर है चला और मुझे इस दर्वाजे को बंद कर देना होगा जेल की मजे लो वादा करते हैं और लोगों को लाएंगे काल को लिया आओ बहुत जल्द अटेंशन अटेंशन कोडी आउट हो गया है और वो जेल में है बहुत ही बुरा हुआ कोडी लेकिन मुझे खुशी भी हो रही है तुमने फिर से पाद मारी ना इसका मतलब मैं पहले पकड़ा नहीं गया मुझे इसी की फिक्र थी एक गया अब नौ बचे हैं हम आ रहे हैं कोई भी सेफ नहीं है अगर कोई इस ट्रैश कैन में छुपा हुआ है तो मैं जो करने वाला हूँ उसके लिए माफ करना नहीं यहाँ पैरों की निशान है किसीने वहाँ छुपने की कोशिश की होगी हमने यहाँ सारी जगे देख ली है लेकिन मैं आपको बता दूँ यहाँ पर बस यही एक टाउन नहीं है इसके अलावा यहाँ और दो टाउन्स है इस खेल को खत्म करने के लिए पूरा दिन भी लग सकता है ठीक है यह रा दूसरा टाउन है क्रिस हाँ यहाँ पर एक कमरा भी है यहाँ कोई तो होना ही चाहिए रुको, मुझे यहाँ से कोई आवाज आई थी सच में मुझे यहाँ से कोई आवाज आई थी यहाँ कोई नहीं जा सकता यह बहुत डरावना है यह डरावना है क्या इसके अंदर कोई है शायद इसके अंदर कोई है खोलो उसे और खोलो मुझे लगा कि अंदर कोई होगा वो मेरे एक्तम करीब से गुजरे यहां लगातार तीन घंटों से बर्फ गिर रही है और आखरी टाउन ठीक वहां उपर है चलो चल के चेक करते है चलो कुछ और लोगों को ढूंटे है चलो जिमी अरे ये क्या है आखर ये है क्या क्या इसके नीचे देखते है यहां एक कीडा है और कुछ नहीं है उसके नीचे नहीं यहां कोई भी नहीं है यह पैक्मेन मशीन खुली हुई है यहां इतनी जगह तो है कि कोई छुप सके पर इसमें कोई नहीं है इस वाले में भी कोई नजर नहीं आ रहा यह एक बुग बैग है ऐसा लगता यह चैनलर है मुझे एक पैर नजर आ रहा है यहां पर कौन है? चलो देखते हैं कि कौन है तुम पकड़े जाने वाले दूसरे इंसान हो जो भी आखिर में पकड़ा जाएगा वो ठंड की वज़े से जम जाएगा लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम जेल में भी ठंड से बच पाऊगे सच में? ठीक है कोडी तुमारे लिए दोस्त लाया हूँ क्या सच में? और अब मुझे अनाउंस्मेंट करनी चाहिए सब लोग ध्यान से सुनिए हमें दूसरे खिलाडी मिल गया है मैट अब खेल से बाहर है नहीं उन्हें मैट मिल गया ठीका मैट, जेल के मजे लो, हम अभी आते हैं ठांक्स जिमी अम जानते हैं तुम अंदर हो तुम पीछे के कमरे में देखो मैं स्टेज पर चेक करता हूँ मैं नहीं चाहता हूँ यहां से भाग जाए एई क्रिस यह दर्वाजा तुमने खुला था यह दर्वाजा अभी अभी बंध हुआ मैंने इसे खुला और चुड़ा था दोस्तों क्रिस इस स्टेज के ठीक उपर ही खड़ा था महाँ पर अंदर कोई है मुझे कुछ आवाज आई मैं जानता हूँ यहाँ कोई है हमने सुन लिया मैंने सुना मुझे कोई तो आवाज सुनाई दी तो उसने रास्ता ब्लॉक कर दिया है उपर ज़रूर कोई है क्रिस ओ नहीं क्या हुआ ओ नहीं कोई है आपर नहीं यह यहाँ पर है चैंडलर मैं तुम से सच में नफरत करता हूँ लेकिन क्यों तुम हमेशे ही मुझे ढून लेते हो हमें उपर चैंडलर मिला है प्रेट्जल्स खा रहा है था मुझे यकिन नहीं हो रहा है कि वो तोनों मुझे नहीं देख पाए उन्हें चैंडलर तो दिख गया और वो ठीक वहाँ था और मैं इसके पीछे चुपा हुआ था हम आपके लिए एक नया दोस्त लाए है चैंडलर चलो अंदर चलो आ जाओ सॉरी लेकिन जेल में स्वागत है सब लोग जरा ध्यान से सुने अब तक तीन लोग आउट हो चुके हैं हमें अभी मिला चैंडलर चैंडलर कुछ को ताकि उन्हें विश्वास होजाए ओ बेबी बहुत अच्छे मुझत यकिन नहीं हो रहा है कि मैं बच कया और टाइलर तुम्हारे पास क्या है मेरे पास लॉबस्टर है ब्रो टाइलर के पास एक लॉबस्टर है चैंडलर यह तुम्हारे लिए चैंडलर भी यहाँ पर हमारे साथ डिनर करने वाला था यही तो प्लैन था चलो और आप चीजों को इंट्रेस्टिंग बनाते हैं मैंने बताया था ना कि यहाँ तीन टाउन है तो हम उन में से एक को बंद करने वाले हैं वाकी टॉकी भी गराने वाले हैं यह भी प्लैन का हिस्सा है जोन 3 बंद हो जाएगा वो अभी 15 मिनिट में उसके बाद हम आप सब को डूण लेंगे मैं अब तक पूरे समय जोन 3 में ही चुपा हुआ था और वो अब इसे बंद करने वाले हैं यह बहुत ही बुरा है उन सब को गुड़ लग जो जोन 3 में है उमीद है तुम पकड़े जाओ जैसे मैं पिछली बार पकड़ी गई थी मैं स्की बॉल मशीन के ठीक नीचे हूँ मुझे इस सिस्टूम के अंदर एक छोटा सा होल मिला है वो यहाँ आभी गए तो मुझे नहीं देख पाएंगे मैं इस फ्लफी जगह पर चुपूंगी यहाँ पर तो सच में बहुत दूल है मुझे थोड़ी खुचली हो रही है याद है हमने आप सबको एक बैक पैक दिया था इस बैक पैक के अंदर है एक स्लीपिंग बैग और स्लीपिंग बैग के नीचे एक अलाम क्लॉग भी रखी हुई थी और जिसका अलाम बजने वाला है ठीक चार मिनिट में और वो इसे बंद नहीं कर सकते ध्यान से सनो आपको एक सप्राइज बिनने वाला है अभी वो क्या था? यह वास कैसी है इसके अंदर एक अलाम क्लॉग है लुका छुपी खेलते वे मुझे इसी की जरुरत थी ठैंक्स जिमी ठीक चलो उन्हें ढूंडते हैं कमान क्रिस आओ उन्हें ढूंडते हैं ओ क्रिस इदर आओ रोन यहाँ पर कौन है तो जब तुमने उसे सुना तब क्या वो वहाँ वहाँ पीछे से आ रही थी या वो यहां से आ रही थी शायद से? हाँ शायद वहीं से आ रही थी शायद मुझे यहाँ तो यहाल है? नए ज़र आद देखो तो हमें अलाम की वज़ा से पता चल गया मैं उस बैक से सब कुछ बाहर निकल कर फेक रहा था मुझे लगा आवाज इसी के अंदर से आ रही है अब जेल चलो बात करते करते मैं वैसी जगह पर कभी ने गया हूँ पहरी बचा रहा हूँ तो अलाम क्लॉक का प्लान काम कर गया और हमने इसे दबोच लिया बैन आउट हो गया है अब बैन का काम खत्म हो चुका है मतलब कि आप मेंसे कोई एक अब उन सत्तर हजार डॉलर्स को जीतने का वाकब पा सकता है पर हम पकड़ने आ रही है मैं बैन के साथ जाने वाला था लेकिन अच्छा हुआ मैं नहीं गया बैन आउट हो गया ये एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि पिछली बार साथ हजार डॉलर्स और मेरे बीच वो बस एक ही इनसान था सच में ये हमारी लिए अच्छी खबर है मतलब कि अब लूका चुपी का चैंपेन बदलने वाला है ये इस पूरे दिन की सबसे अच्छी खबर है हम फिर से ढूड रहे हैं तो अब यहाँ वहाँ घूमना बंद करो हमें अभी कोई ना कोई जरूर मिलेगा मुझे महसूस हो रहा है और ये बात ये जगह चला चला कर बता रही है लगरा है काल यहांपर है वो जरूर यही होगा और मानलो तो अच्छा होगा मैं जानता हूँ तुम यही हो काल यह देखो यहाँ तो मैरी लीसा है मैने इसे पकड़ लिया मुझे तुमसे नफरत है उन्हें फिर से कोई मिल गया, यानि अब बस पांच बचे हैं, आधा चालेंज हो गया मैं हमेशा तुम्हारी वज़े से हार जाती है मुझे वैसा करने में बहुत मज़ा आता है लगता है उन्होंने मेरी लीसा को पकड़ लिया, वो लोग बाहर है हारने के बाद तुम्हें कैसा लग रहा है सच में बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही है ठीक है, जेल में स्वागत है मेरी तुम भी जेल में, तुम भी जेल में पांच लोग आउट हो चुके हैं और पांच लोग बचे हैं बता दू कि मेरी लीसा भी आउट हो चुकी है नहीं, मेरी और एक मिलियन पकड़ी गई थॉमस, दूसरा थॉमस टाइलर, कॉल और केली अब बस आप पांच ही बचे हो क्रिस, क्या, जल्दी करो यहां अंदर कोई है बहराओ, बहराओ, तुम जहां पर भी हो चलाओ शीमी, यहां आ गया इस प्लास्टिक पर मुझे बहुत शक हो रहा है कुछ भी नहीं अब तक हमने इस रूम को चेक नहीं किया यह बड़ी ही अजीब बात है कि यह ड्रायर के उपर कैसे आ गया कोई भी नहीं है नहीं देखो यहां कौन है केली, नहीं शायद मुझे यहां कोई मिल गया है अभी तुमारी लोकेशन क्या है जेल में आजाओ, वही मिलता हूं तो, उन्हें एक और खिलाडी मिल गया मतलब बस चार लोग बचे हैं केली आउट हो गई है अब बस चार लोग बचे हैं तो, अब दो जोन्स में से एक को हम बंद करने की सोच रहे हैं कितने लोगों को लगता है कि एक अच्छा इडिया है कैदियों ने वोट किया है और उनकी मांग है कि जोन दो को बंद कर दिया जाए और 20 मिनिट में करो या मरो वाली सिच्वेशन होने वाली है अब तो मैं पूरी तरह फस गया हूँ क्या करो यह बहुत बेकार चका है मैं यहाँ छुपा हुआ हूँ अगर उसने देख लिया तो मैं गया मैं सोच रहा हूँ कि वो गिलहरी जैसा बेवकूफ कारल कहां पर छुप सकता है वो दोनों भी कारल को ढूण रहे है जीमी अभी मेरे बहुत बहुत जादा करीब है ओ ज़रा देखो तो टाइलर तो यहाँ छुपा हुआ है छुपने की अच्छी जगे चुनी है तुमने नई तुमने मुझे देखा क्योंकि मैं वीडियो बना रहा था हां तुमारा कैमरा लिंस नजर आ गया ए जीमी देखो तो मैंने किसे ढूंडा है यह मेरा वीडियो बना रहा था पता है उन्हें एक और बन्दा मिल गया है इसका मतलब अब सत्तर हजार डॉलर्स और मेरे बीच में सिर्फ दो ही लोग बचे हैं एक खिलाडी पकड़ा गया उमेद करता हूँ वो टॉम नहो चायला आउट होने वाला सात्वा खिलाडी था अब बस तीन बाकी है काल अब तुम्हारा मुकाबला है दो थामसों से क्या तुम सच में उन दो थामसों को तुम्हें हराने दोगे मेरे डैट का नाम भी थामस है तो मुझे लगता है मुझे कुछ नहीं होगा उसका पता बताओगे तो मैं तुम्हें पैसे दूगा शायद से वाल Carl, Cody بتا रहा है के तुम जिल के आसपास ही कहीं हो. क्या ये बात सच है, बताओ मुझे. काल? क्या यहाँ कोई है? काल? शर्त लगा लो काल यहीं कहीं चुपा हुआ है. तुम कहा हो? थौमस. काल? यहां तो कोई नजर नहीं आ रहा रहा मुझे. क्या कोई नहीं है? नहीं मैं बेन को बाहर निकालता हूँ, वो ढूनने में मेरी मदद करेगा क्या लगता है, कोई कहाँ छुपा हो सकता है? मुझे लगता है, वहाँ पर कोई हो सकता है यहाँ पैरों के कुछ फ्रेश निशान है ये निशान सच में ताजे लग रहे हैं रखो, यहां कोई होगा क्या? निशान इस ओर नहीं दिख रहे हैं ओ, मुझे लगता है यहां हमें जरूर कोई मिलेगा शाहिद वो लोग मेरे बहुत करीब आ गया है पर पता नहीं कौन आया है ठंड बहुत बढ़ गई है मैं यहां ढूणने की सोच रहा हूँ शायद यहां अंदर कोई है यहां पर तो मैं पहले भी आया था हे बड़ी, गदार कही के माफ करना दोस मैं गदार हो यहां बहुत टाइम से हूँ सच में, मैं यहां से गया था तब भी यही थे सच, यहां पैरों के निशान भी है किसीने वहां छुपने की कोशिश की होगी यह छुपने के लिए काफी अच्छी जगह है सही का मुझे बिल्कुल नहीं लगा था कि कोई मुझे यहां ढूणने आएगा मैं जम गया फ्रीजिंग गाइज, देखो हमें कौन मिला नई मुझे लगा नहीं तो तुम पकड़ेशा होगे Mr. Thomas जेल में स्वागत है अब बस बचा है एक Thomas और एक Carl Carl, कैसा लग रहा है तुम फाइनल टू में पहुँच गए हो मुझे टॉप टू में रहने की आड़त है देखते हैं मैं जीत पाता हूँ या नहीं Thomas, तुम्हारा दिमाग में क्या चल रहा है मैं डरा हुआ हूँ तुमने Carl से 60,000 चुराए थे क्या तुम वैसा फिर से करोगे मैं वैसा बिल्कुल नहीं करूँगा क्योंकि मैं तुमसे 70,000 डॉलर चीनने वाला हूँ कार सिर्फ दो लोग बचे हैं लेकिन ये टाउन बहुत बड़ा है उन्हें ढूनना बहुत ही मुश्किल होना है जहां हमें Thomas मिला था न मुझे लगता है शायद विनर वहीं कहीं होगा क्या यहां कोई नहीं है नए, मुझे लगा था यहां जरूर कोई मिलेगा क्योंकि ये एक सच में अच्छे स्पॉट है यहां एक सीक्रेट रूम है यहां वर कोई नहीं है पक्का आखिर वो हैं कहां काल काल और Thomas तुम हमें नहीं मिल रहे हो तो तुमारे पास 10 मिनिट है तुम्हें दूसरी किसी बिल्डिंग में जाकर चुपना होगा जिमी ने 10 मिनिट दिये हैं दूसरी जगा पर चुपने के लिए बस मैं और काल है ठीक है अब मैं एक दूसरी जगा पर आ गया हूँ आप देख सकते हैं कि मैं बर्फ में बैठा हूँ अब तक उन्हें ढूणने में क्रिस मेरी मदद कर रहा था फिर मैंने बेन को साथ ले लिया और अब चौथे आदमी टैलर को भी काम पर लगा रहे हैं हम चारों हैं एक सल्ट स्क्वाड हे काल और थॉमस आपको बता दूँ अब टैलर और बेन भी तुम्हें खोज रहे हैं आपको कुल मिला कर चार लोग ढूण रहे हैं तो समलकर गुड लग अच्छा हुआ मैंने जगा बदल दी क्योंकि टैलर जानता था मैं पहले कहां चुपा हुआ था शायद मैं सेफ हूँ लेकिन जल्द ही हम में से एक तो पकड़ा ही जाएगा मैं जेल के ठीक पास हूँ ठंड लग रही है मैं याँ चुपने वाला हूँ बस वो मुझे देख न ले मैं उनसे सबसे दूर वाली बिल्डिंग में चुपा हूँ हैं कहां वो काल थोमस ठंड बहुत बढ़ गई है तुम कहाँ परो हम उन्हें ढूंड ही नहीं पा रहे हैं तुम दोनों ढूंडने में मदद करोगे हां क्यों नहीं आओ अब हमारे साथ और दो लोग जुड़ गए हैं तो अब हम हैं कुल शे लोग तुम दोनों टीम बनाओ और उन्हें ढूंड़ो समझ के काल काल कैसे मतलब वो कैसे एक अच्छा स्पोर्ट छोड़ने के बाद फिर से एक अच्छा स्पोर्ट ढूंड सकते और वो भी दोनों अदली बदली की होगी आखर वो हैं कहां पर मुझे नहीं लगता मैं अपनी पूरी जिंदेगी में भी कभी इतना परिशान हुआ हूँ कम से कम स्नोफॉल तो रुग गया क्या ख़बर है शायद मुझे कोई मिल गया है कोडी तुम्हें कोई मिला है क्या काल मतलब के थोमस अब वो अकेला ही बचा है थोमस तुमने जीते हैं सत्तर हजार डॉलर्स काल कुछ कहना चाहोगे आई हेट यू ओ माई गॉश येए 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 श्याद हमें अपनी दोस्ती और पक्की करनी चाहिए देखो वो कितने खुश है वो आज रत कहीं मिलते हैं आज मैं थोड़ा बेजी हूँ सॉरी जमा देने वाली ठंड में इतनी देर खेलने के बाद तॉमस तुम जीत गए तो तॉमस ये कैश अब तुम्हारा है और तुम्हें मिल रहे हैं ये सत्तर हजार डॉलर्स ये सपना तो नहीं ना बिलकर नहीं सब्सक्राइब जल्द मिलते हैं